हेलो गाईज आज मैं आप लोग को चुकाऊंगा कैसे यूटूब के लिए थामनल आप लोग बनाऊगे वो भी MSPaint या MSWord में उसके लिए आप लोग क्या करोगे पहले जो वाला स्क्रीन लेना है न उसको प्रींट स्क्रीन नाम का कीबोर्ड में एक बटन होगा उसको क्लिक करना क्लिक करने के बाद MSPaint या MSWord में आना और CTRL भी इसको बोलता है YouTube Thumbnail, okay, देखो, एह हो गया, तुम्हारा, कुछ भी इसको अब तुम, कुछ भी कर सकते हो, देखो, ठीक है, तो एह हो गया, तुम्हारा Basic, उसके बाद MS Word mail भी कर सकते हो, तो देखो, as example, desktop background change कर देता हूँ, इस से, okay, अब print screen, keyboard में, उसके बाद देखो, ms ward open करो, इसको close कर देता है, ms ward में जाओ, हो गया open, फिर से paste कर दो, ctrl plus भी, हो गया, देखा, अब बहुत बढ़िया बात, पहले, text select करो, text का color select करो, इधर कौन सा color अच्छ लेगा, red, okay, उसके बाद, इधर style में, इधर, इधर, कौन सा style अच्छ लेगा, इसमें, कौन सा style अच्छ लेगा, आप लोग चीक कर लो, मेरे को लगा, अच्छा color है, यह हो सकता है, okay, तो मैं, word art, word art, इवल अच्छ लेगा, तो इधर, मैं क्या करूंगा, how to make youtube thumbnail, how to make youtube thumbnail, okay, देखो, यह क्या हुआ, नीचे आ गया, इसको picture के उपर लाने के लिए, format में आओ, उधर आने के बाद, पहले select करो, format में आना, okay, आने के बाद, text wrapping में आके, देखो, position select करना, पूड़ा, ऐसे भी हो सकता है, position आप लोग middle में करना, hold, फिर से देखो, हो आना, अगर ऐसे भी नहीं होगा, अगर ऐसा पसंद नहीं है, तो देखो, format में आओ, पॉजिशन में आओ, text wrapping इधर आके, इधर आपको select करना पड़ेगा, in line with text, behind करने के पाद position में आके, ऐसे, ऐसे आप लोग save कर ले ना, तो क्या हुआ, हो गया, तो ऐसे आप लोग poison change करके middle में भी आ ला सकते हो, तो वीडियो आज के लिए इन आइट, बिलते हैं किसे और एक वीडियो के लिए, तक तक के लिए बाई बाई हुआ हुआ है, तक के लिए बाई .